क्या पश्चिम बंगाल में उलट फेर के लिए लेफ्ट के सहारी है बीजेपी पश्चिम बंगाल में बीजेपी को लेफ्ट से किस बात की उमीद है लोग सबचुनाव के चौथे चरण में 42 सीटों वाले पश्चिम बंगाल की आठ सीटों पर भी उमीदबारों के भागे का फैसला हो गया 2016 के विधान सबचुनाव के बाद प्रदेश के बदलते समिकर्णों के लिहास से ये आठ सीटे खासा एहम है इस पाल यहां TNC और BGP में जबरदस्त मुकाबरा देखने को मिल रहा है TNC ब्रमुग जहां सभी सीटों पर जीत का दावा कर रही है तो वहीं BGP भी 23 सीटों के अपने लक्ष को हासल करने के लिए लेफ्ट की ओर देख रही है दरसल BGP को प्रदेश में अपने बढ़े हुए वोट शेर के चलते काफी उमीदे हैं जिन 8 सीटों पर वोटिंग हुई है उनमें से 6 सीटों पर BGP का वोट शेर 12 से 17 फीस दी तक रहा है हाना कि इसके बदालत त्रिकोनी मुकाबले में BGP को सीटों के लिहास से बड़ा फाइदा नहीं हुआ 2014 के चुनावों में लेफ्ट पार्टी के वोट बड़े नहीं बलकि एक बड़ा धड़ा लेफ्ट के वोट का BGP को चला गया लेफ्ट पार्टियों को जहां 12.5 फीस दी वोट शेर का नुकसान हुआ तो BGP के वोट शेर को 12 फीस दी तक की व्रिधी दर्श की गई BGP और TMC दोनों को वोटों के पोलराइस्थ होने की उमीद है BGP की उमीद लेफ्ट से छिटके हुए वोटों पर टिकी है हाला कि इसके बाद भी ममता के लिए पहली बार ऐसी आशंका है कि उनकी पार्टि के वोट शेर में कमी आ सकती है उधर ममता भी अपनी जीत का दावा विपक्ष के वोटों में बटवारी की संभावना की चलते कर रही है उन्हें लग रहा है कि बीज़पी, CPM और कॉंग्रेस में वोट बटने के चलते टीमसी को फायदा होगा सियासी महत्वकांशा के लिहास से बंगाल में बीज़पी और टीमसी दोनों ही बड़ी जीत दर्श करने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है टीमसी सुप्रीमों ममता बिनर्शी प्रदेश की सभी 42 सीख जीतने का दावा कर चुकी है वोई बीज़पी भी बंगाल में अपनी जमीन मजबूत करने में जुटी है और इस बार 23 सीटे जीतने का लक्षे रखा है बीज़पी के रणीतिकारों की माने तो यूपी में महागट बंदन के चलते सीटों के नुकसान की भरपाई बीज़पी बंगाल से कंडा चाती है इसके लिए बीज़पी यहां कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाती यही वज़े है कि यहां इस बार बीज़पी और टीमसी के बीच जीत के लिए जबर्दस टक कर देखने को मिल रही है हाला कि बीज़पी यहां अपना लक्षे हासिल कर पाती है या नहीं यह देखना काफी दिल्चस होगा इंडिया न्यूज बारल की रुपो